हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने health channel Ayurveda the base of life में। कैल्शियम क्या है, क्यों ज़रूरी है, शरीर में इसका क्या काम है, इसकी कमी को कैसे दूर करें और इसकी अधिक मात्रा होने पर भी शरीर में क्या लक्षण होते हैं, ये सारी जानकारियाँ आज के वीडियो में। लेकिन ऐसी जानकारियाँ पाते रहने के लिए अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, जिससे नए नए वीडियोस की जानकारियाँ आप तक तुरंत पहुँच सकें। कैल्शियम हमारे शरीर में सबसे ज़रूरी मिनरल्स में से एक है। यह हमारे शरीर के लिए बेहद महत्वपूर्ण होता है। यह हमारे शरीर के स्केलेटन को बनाने का काम करता है, यानी हमारे शरीर को बेस देने का काम कैल्शियम के बिना संभव नहीं है। हमारे हड्डियों और दांतों की मजबूती और उनके बनाने में कैल्शियम बेहद ज़रूरी है। साथ ही ये हार्ट को सही तरीके से काम करने के लिए भी ज़रूरी होता है। बच्चों को उनकी ग्रोथ के लिए कैल्शियम बहुत आवश्यक होता है, तभी उनका पूरा विकास पॉसिबल है। गर्भवती महिलाओं में में बच्चे का अच्छी तरह डेवलपमेंट हो सके उसके लिए भी ये बेहद ज़रूरी होता है। छोटे बच्चों की ग्रोथ और उनके सही डेवलपमेंट कैल्शियम के बिना संभव नहीं है। निन्यानवे परसेंट कैल्शियम इस तरह हमारे शरीर के बेस स्ट्रक्चर को बनाने में प्रयोग किया जाता है और कैल्शियम की कमी से हमारे शरीर सही तरीके से डेवलप हो सके, सही तरीके से उसका विकास हो सके, ऐसा संभव नहीं है। जिन पुरुषों और महिलाओं की एज नाइनटीन इयर्स से फिफ्टी इयर्स के बीच में होती है, उन्हें वन थाउजेंड एम जी कैल्शियम की ज़रूरत रोज होती है। वहीं इस फिफ्टी इयर्स के ऊपर के लोगों में ट्वेल्व हंड्रेड मिलीग्राम कैल्शियम की हर दिन ज़रूरत होती है। यानी कैल्शियम हर उम्र के लोगों के लिए बेहद आवश्यक होता है, क्योंकि इसका अधिकतर भाग हमारे दांतों और हड्डियों को बनाने में, उनकी मजबूती में इस्तेमाल होता है। इसलिए अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी होगी तो हड्डियां कमज़ोर हो जाएंगी और दांत भी कमज़ोर हो जाएंगे, अपने समय से पहले टूट भी सकते हैं और हड्डियां कमज़ोर होने से मुड़ सकती हैं, टूट सकती हैं, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। दूध, दूध से बने पदार्थों जैसे दही, पनीर, चीज़ इत्यादि में कैल्शियम की अच्छी मात्रा होती है। दूध और दूध से बने हुए डेयरी प्रोडक्ट्स कैल्शियम के सबसे अच्छे सोर्स माने गए हैं। इसके साथ ही संतरे के जूस और पालक में भी कैल्शियम की भरपूर मात्रा होती है। शरीर में कैल्शियम की पर्याप्त मात्रा है या नहीं, इसका पता करने के लिए ब्लड टेस्ट किया जाता है। इसे सीरम कैल्शियम ब्लड टेस्ट कहते हैं। इसकी normal range eight point five to ten point two M G per D L होती है। अगर कैल्शियम की मात्रा इस रेंज से अधिक होती है तो कैल्शियम की अधिकता है, लेकिन अगर इस रेंज से कम है तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है। इसलिए कैल्शियम का इस नॉर्मल रेंज में रहना बहुत ज़रूरी है।
कैल्शियम हमारे शरीर में ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने का काम करती है। इस प्रकार ये हमारे हार्ट की सेहत के लिए भी बेहद ज़रूरी है। लेकिन कैल्शियम सप्लीमेंट लेते हुए अगर ये लेवल ज़्यादा हो जाता है, अपने नॉर्मल रेंज से कैल्शियम कहीं ज़्यादा हो गया, तो ये स्थिति हाइपर कैल्शियमिया कहलाती है और ये भी बहुत सारी परेशानियां पैदा कर सकती है, जैसे कि कैल्शियम अधिक होने पर दिल की धड़कन अनियमित हो सकती है, ब्लड प्रेशर कम हो सकता है, किडनियों पर भी बुरा असर पड़ सकता है, किडनी में स्टोन हो सकता है, भूख में कमी आ सकती है, कॉन्स्टिपेशन की समस्या बढ़ सकती है, बहुत ज़्यादा प्यास लग सकती है, बार बार पेशाब लगती है, बहुत थकान और कमजोरी भी महसूस हो सकती है और साथ ही डिप्रेशन की समस्या हो सकती है। तो इस तरह के लक्षण कैल्शियम के अधिकता पर दिखाई देते हैं। लेकिन कैल्शियम का लेवल कम होने पर भी बहुत सारे नुकसान होते हैं, जैसे हड्डियां, दांत और नाखून कमज़ोर हो जाते हैं, क्योंकि हड्डियों, दांत और नाखून का अधिकतर भाग कैल्शियम से ही बना होता है और ये आसानी से कैल्शियम की कमी होने पर टूट सकते हैं। बाल झड़ने लगते हैं, हर समय थकान महसूस होती है, याददाश्त कमज़ोर होने लगती है, हाथ पैरों में झंझनाहट हो सकती है, वो सुन्न पड़ सकते हैं। कैल्शियम की कमी ये सारे लक्षणों को उत्पन्न करती है। कैल्शियम का नॉर्मल लेवल मेंटेन करना इसलिए बेहद ज़रूरी होता है। इसलिए कैल्शियम की कमी हो तो ब्लड टेस्ट करा करके इसका पता करके इसकी कमी को दूर करना ज़रूरी है, वरना आपकी हड्डियों की सेहत, हृदय की सेहत और मस्तिष्क यानी ब्रेन की सेहत पर भी बुरा असर पड़ता है। मांसपेशियां कमज़ोर हो जाती हैं, वे अपना काम अच्छी तरह नहीं कर पाती हैं। लेकिन हमारे शरीर में कैल्शियम की ये कमी एक दिन में नहीं होती है, बल्कि हमारे लगातार खान पान में लापरवाही की वजह से बॉडी को अगर पूरी तरह कैल्शियम नहीं मिल पाता है तो ये कैल्शियम की कमी होकर के इस तरह के लक्षण दिखलाई देने लगते हैं। कैल्शियम की बहुत अधिक कमी होने पर हड्डियों में दर्द, जकड़न, थकान, मांसपेशियों में खिंचाव भी हो सकता है। कमर का झुक जाना, पिंडलियों में अचानक से बहुत तेज़ दर्द होना भी दिखलाई देता है। अगर सही समय पर इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया गया तो आगे चलकर के बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। कैल्शियम रिच डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। इस तरह की चीज़ों को लेकर के, इस तरह दूध, दही, डेयरी प्रोडक्ट, संतरे का जूस, पालक, ब्रोकली जैसी सब्जियों को लेकर के आप भरपूर मात्रा में कैल्शियम को पा सकते हैं। इसलिए आप भी इन चीज़ों को अपनाइए और अपने शरीर में अगर कैल्शियम की कमी है तो उसे दूर करिए। वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को LIKE और SHARE ज़रूर करिएगा और ऐसी उपयोगी जानकारियाँ पाते रहने के लिए अगर अभी तक चैनल SUBSCRIBE नहीं कर रखा है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। धन्यवाद।